द्रौपदी ने कहा कि मेरे पुत्रों को मारने वाला अश्वत्थामा है और अश्वत्थामा हमारे गुरु जी के पुत्र हैं और गुरु पुत्र गुरु तुल्य होता है। गुरु पुत्र गुरु के तुल्य होता है, इसलिए इन्हें मारना धर्म नहीं है। इन्होंने भले मार दिया हमारे 5 बच्चों को, पर इन्हें मारना धर्म नहीं। अब यहां देखो, समझना पड़ेगा किसे आप मारें और किसे आप ना मारें। युद्ध हमेशा जीतना चाहिए, युद्ध हमेशा जीतने की कोशिश करना चाहिए, पर अपनों में युद्ध हो जाए, अपने रिश्तों में युद्ध हो जाए, तो उस युद्ध में हार जाना ही जीतने से बड़ा है। कोई पति पत्नी में लड़ाई हो जाए और पति पत्नी में लड़ाई हो तो पत्नी सोचे मैं जीतूं, पति सोचे मैं जीतूं, यहां जीत जाना सही नहीं। यहां तो बाप और बेटे में युद्ध हो तो यहां जीतना सही है। भाई भाई में युद्ध हो जाए, सगे भाई में, तो जीत जाना सही है। इसलिए दया जरूरी है। दया धर्म का मूल है। कोई पापी, कोई गलत व्यक्ति आपसे लड़े तो आपको तो जवाब देना ही चाहिए। हाथ पर हाथ रख के बैठने से कोई काम नहीं। आज के लोग ना बातों से नहीं मानते, लातों से मान जाते हैं। आजकल का आदमी बातों से बिल्कुल नहीं मानता, सही है, लातें जब तक ना पड़े।